A&D Solar Fence Guard आज मैं ये वीडियो PCB का बारे में बना रहा हूँ मशीनों में लगने वाले PCB कितने quality की होती है सब का काम क्या क्या है हल की कौन सी होती है अच्छी quality की कौन सी होती है उसको repairing कैसे होता है वो वीडियो में बाद में बनाओ rua, repairing का आज मैं ये वीडियो आपको PCB कई बार केट में मशीनें भी का कुछा है दिखने में एक जैसी दिखती है जटका उसका एक जैसा लोग बार से देखते है उसका जटका सेम है, मसीन सेम है सब की मसीन अलग लोग होती है इसका सोटा दटके के लिए होता है यह डिसी में दिखने वाले आप देख लो सेम दिखेंगी ये भी सेम है ये बढ़िया गॉलिटी की मसीन होगी उसके पीसी भी बढ़िया लगी होगी और उसमें यह मार्केट में पीसीई मलेगी है और थायरेन मृषिय से चला लेता यह साम जब वो मसीन सस्ती पड़ती है और बड़िया कॉलिटी की PCB डालते हैं उसके अंदर PCB ऐसा होगा और साइरेन की PCB सॉलर का भी ऐसा होगा और साइरेन का PCB ऐसा होगा ये तीनों मिला करके एक सैट बनता है और इसके साथ में ट्रांसफार्मर बड़िया कॉलिटी का मिलता है जब जाकर के ये मसीन अच्छी कॉलिटी काम करती है जब आप लेना चाहते हैं सस्ती भी मार्गेड मिल जाती है महंगी भी मिलती है PCB इस तरह की भी मिलती है ये PCB हराजमी से रिपेरिंग नहीं होती है क्यों इसका डपी का ऐसी है इसमें डाल रखा है इसलिए ये हराजमी से रिपेर नहीं कर सकता है उसके बाद मैं ये आया ये भी PCB है ये भी सोहाव का PCB है जटके मशीन का ये भी जटके मशीन का है कई तरह की जटके मशीने बनी हुई है मार्गेड के अंदर एवेलेबल होगी पर आपको ज़्यादातर मशीन आपको ये ही मिलेगा और इसके साथ में एक सोटा PCB मिलेगा मैं PCB बता देता हूँ आपको इसके साथ में ऐसा PCB मिलेगा सायरेन का और इसके साथ में एक स्कॉलर का PCB मिलेगा सोटा ऐसा किट आपको मिलेगा वो मसीन आपको सस्ती मिलेगी मसीन अच्छी कोलेटी की मिलेगी तो उसकी लंबी उमर होगी करंट भी इसका जादा होगा जब वायर के अंदर करंट डालोगे तो उसकी लॉंग लाइफ होगी वो मसीन खराब नहीं होगी इसलिए आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि मसीन खरीच समय ध्यान रखे मेरे नमबर है 9982-8889